नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है IND Hindi tech channel में। दोस्तों, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया जो कि सरकारी बैंक है और ये बहुत बड़ा संकट में है, तो आज का बिग ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि central bank का खराब स्थिति के चलते 600 ब्रांच बंद करने की फैसला की गई है। मैं आपको बता दूं कि 600 ब्रांच इनका बंद किया जाएगा क्योंकि स्थिति जो है central bank का कुछ ठीक नहीं है, संकट में है। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया को साल 2017 में डाला गया था पीसीए लिस्ट में, जो कि मैं आपको बता दूं कि आरबीआई के पीसीए फ्रेमवर्क में इसे डाला गया था। इसके बाद वर्ष 2018 में जो है आरबीआई के पीसीए फ्रेमवर्क में 12 बैंकों को रखा गया था, लेकिन सभी बैंक जो है बाहर आ चुके हैं, उनका स्थिति ठीक हो चुका है। पीसीए लिस्ट में तब डाला जाता है बैंकों को जब देखा जाता है कि इनका स्थिति सही नहीं है, यानी कि हालत सही नहीं है। कहने का मतलब है कि जो बैंक घाटे में चले जाती है या फिर लगता है कि अब इनका हालत ख़राब होने वाला है, ख़राब हो रहा है, तो उसी पीसीए लिस्ट में डाला जाता है ताकि उस पर ध्यान रखा जाए और जांच वगैरह सारा कुछ किया जाए, जिससे जो है वो उबर सके संकट से। लेकिन central bank जो है अभी तक पीसीए लिस्ट से बाहर नहीं हो पाई। बाद में जो 12 बैंकों को रखा गया, जिसमें आ, क्या है कि 11 सरकारी बैंक था और एक प्राइवेट था, तो ये सारा जो है बाहर आ चुके हैं। हम आपको बता दें कि देश भर में लगभग पैंतालीस सौ चौरानवे ब्रांच जो है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का है। दरअसल बता दूं कि आपके फाइनेंशियल कंडीशन को बेहतर करने के लिए बैंक की तरफ से बड़ी संख्या में शाखाओं को बंद करने का प्लान कर रहा है। मिले खबरों के मुताबिक बताया गया है कि देश भर में मौजूदा तेरह प्रतिशत शाखाओं को बंद करने का प्लान बनाया जा रहा। हम आपको बता दें कि बैंक मार्च 2023 तक जो है देश भर में मौजूद अपनी करीब 600 शाखाओं को बंद करने या नुकसान में चल रही ब्रांच का विलय यानी कि मर्जर करने पर विचार कर रहा है। आपको बता दें कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की देश भर में पैंतालीस सौ चौरानवे लगभग शाखाएं हैं। 2017 में ही इनको पीसीए लिस्ट में डाला गया था, ये बात हमने आपको पहले ही बता दिया है। और जो बाकी में 2018 में 12 और बैंकों को रखा गया था तो वो सब का स्थिति सुधरी, लेकिन सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का स्थिति नहीं सुधरा, जिसकी वजह से जो है इनका कुछ शाखाएं मर्ज कर दिया जाएगा, बंद कर दिया जाएगा। उम्मीद करते हैं आप लोगों को यह वीडियो छोटा सा पसंद आया होगा। पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजिए। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट है, वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा ताकि आगे भी इस पर कुछ अपडेट आता है तो मैं आपको जानकारी जरूर दूंगा। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में आधार यूपीआई की सेवा सबसे पहले शुरू किया गया, जिसमें आप जो है बिना एटीएम कार्ड सह डेबिट कार्ड के मदद से आप जो है आधार नंबर डालकर यूपीआई पिन सेट और रीसेट कर सकते हैं। डिटेल में वीडियो बनाया जा चुका है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जरूर देख लीजिएगा। धन्यवाद।